Hello friends, welcome back to my channel Dental Maestro. आज हमारी वीडियो का टॉपिक है Prevention of dental caries. आप सबको पता है प्रिवेंशन मतलब होता है कोई भी चीज होने से पहले ही हम उसको रोक लें। मीन्स कोई बीमारी है, हम ऐसे प्रिकॉशंस लें, ऐसी चीजें फॉलो करें जिसकी वजह से वो चीज या वो प्रॉब्लम होए ना। तो Prevention of dental caries में मैं आपको यही सब बताने वाली हूँ कि हम ऐसी क्या क्या चीजें कर सकते हैं जिससे हम dental caries को, मीन्स दांतों में जो हमारे कीड़ा लग जाता है, जो हमारे दांत सड़ जाते हैं, उसको हम रोक लें। बहुत तरीकों से dental caries को प्रिवेंट कर सकते हैं, जैसे कि अपनी ओरल हाइजीन को इम्प्रूव करके, डाइटरी मॉडिफिकेशंस करके, pit and fissure sealants use करके, सलाइवरी स्टिमुलेंट्स यूज करके या फिर फ्लोराइड्स यूज करके। तो हम इन सारी चीजों से dental caries को प्रिवेंट करते हैं। आइए सबको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारी बात आती है मेंटेनिंग ओरल हाइजीन। चीज नोटिस की होगी कि यदि हम एक आध दिन हमारा ब्रश स्किप हो जाता है, वैसे तो नॉर्मली सभी करते हैं, लेकिन यदि स्किप हो जाता है, हम नहीं कर पाए, तो एक व्हाइट सी लेयर जमने लगती है। तो उस व्हाइट वाली लेयर को हम डेबरी बोलते हैं। फिर क्या होता है, उसमें थोड़ा सा और बैक्टीरियल ग्रोथ होने लगती है, तो उसको हम प्लाक बोल देते हैं। तो जो प्लाक है वो हमारे गम्स को, हमारे टीथ को डैमेज करती है और उसकी वजह से वहां पर dental caries हो जाती है। और यदि हम इस प्लाक को बनना ही रोक दें, प्रॉपर क्लीनिंग कर लें, तो उस कंडीशन में हमारी केरीज वहीं की वहीं प्रिवेंट हो जाती है। तो इस तरीके से हम अपनी ओरल हाइजीन को मेंटेन कर सकते हैं। तो अब ओरल हाइजीन हम किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, वो तरीका ये है कि हम प्रॉपर टूथ ब्रशिंग करें, प्रॉपरली अच्छे से ब्रश करें, इंटरडेंटल ब्रशिंग करें और वहां पर हम फ्लॉस फ्लॉस यूज कर सकते हैं। फ्लॉस से क्या होता है कि हमारी जो इंटरडेंटल मतलब दो दांतों के बीच की स्पेस है, ब्रश से साफ नहीं हो पाई तो उससे साफ हो जाती है। इंटरडेंटल वुडन स्टिक्स यूज कर सकते हैं, लेकिन हाँ, जिसके दांत बिल्कुल टाइट है, बिल्कुल मतलब दोनों दांतों के बीच में कोई स्पेस नहीं है, उन लोगों को इंटरडेंटल वुडन स्टिक्स यूज नहीं करनी है। किसी के मसूड़े नीचे बैठ चुके हैं, बहुत स्पेसेस दिख रही हैं, खाना फंस रहा है, तो उस कंडीशन में हम वुडन स्टिक्स यूज कर सकते हैं। ब्रशिंग प्रॉपरली कैसे करनी है, यदि आपको ये चीज समझ में नहीं आ रही हो तो मैंने पहले वीडियो बना रखी है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। हमारा इंटरडेंटल ब्रशेस, तो दांतों में ब्रिजेस लगे हुए हैं वो इंटरडेंटल ब्रशेस से क्लीन कर सकते हैं। जिनके दांत टेढ़े मेढ़े हैं, टफ्टेड ब्रशेस जो आते हैं उनसे क्लीन कर सकते हैं। मीन्स ओवरऑल ये है कि हमें उन सबको सफाई रखनी चाहिए। Toothpaste, mouth washes regularly use करने चाहिए ताकि हमारे दांतों की सफाई रहे, हमारी ओरल हाइजीन मेंटेन रहे और हम केरीज से दूर रहें। फिर भी यदि बहुत डिपॉजिट हो चुका है और अवेयरनेस हमें अभी मिली है, क्लीनिंग नहीं हो पाई है हमारी, तो हम प्रोफेशनल क्लीनिंग ले सकते हैं जिसको हम स्केलिंग बोलते हैं।
अब बात आती है हमारे डाइटरी मॉडिफिकेशंस की। यदि हमारी डाइट में सुक्रोज की क्वांटिटी ज्यादा है तो हमारे दांत caries के बहुत ज्यादा प्रोन है। सुक्रोज को आर्च क्रिमिनल भी कहा जाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, सुक्रोज का रिप्लेसमेंट किसी और शुगर से कर सकते हैं जिससे कि हमारे दांत में caries ना हो। हमें अपनी डाइट काउ मिल्क यूज करना चाहिए जिसमें लैक्टोज शुगर के साथ साथ कैसिन एंड कैल्शियम फॉस्फेट होता है, जो कि हमारे दांत के डीमिनरलाइजेशन को रोकता है। मीन्स हमारे दांत में जो मिनरल कंटेंट है उसको खत्म होने से रोकता है। तो हमें काउ मिल्क यूज करना चाहिए। चीज यूज करना चाहिए, फाइब्रस फ्रूट्स या फाइब्रस फूड्स जो है वो यूज करना चाहिए, क्योंकि वो क्या करते हैं, हमारे सलाइवरी फ्लो बढ़ाते हैं, जिससे कि हमारी caries रिस्क जो है कम कर देते हैं। और सब्सटीट्यूट्स ले सकते हैं, टी यूज कर सकते हैं। वैसे तो हमें टी कम ही यूज करनी चाहिए क्योंकि जो हमारे टी है वो टूथ का डिस्कलरेशन करती है, लेकिन जो ग्रीन टी, ऊलोंग टी है उसमें कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं, पॉलीफिनॉल, फ्लेवेनॉइड्स, तो वो क्या करते हैं, हमारे जो बैक्टीरियल ग्रोथ है उसको खत्म कर देते हैं, तो जिसकी वजह से हमारी caries रिस्क कम हो जाती है। तो हम ग्रीन टी, ऊलोंग टी ये सब यूज कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जीरोस्टोमिया वाले पेशेंट्स caries के बहुत ज्यादा प्रोन होते हैं। जीरोस्टोमिया मीन्स मुंह में कम थूक बनना, तो उसमें क्या होता है कि कम थूक बनता है, सलाइवरी फ्लो कम होता है, तो क्या होता है कि वहां पे वॉश ऑफ नहीं हो पाता और वहां पे caries हो जाती है। तो उस कंडीशन में हम सलाइवरी स्टिमुलेंट्स यूज कर सकते हैं। तो सलाइवरी स्टिमुलेंट कौन कौन से हम यूज कर सकते हैं, गम्स मतलब च्युइंग गम होता है उसको यूज कर सकते हैं, पैराफिन वैक्स यूज कर सकते हैं। तो वो क्या करता है, हमारा सलाइवरी फ्लो जो है वो मेंटेन कर देता है, जिसकी वजह से हमारी caries प्रिवेंशन हो जाती है। नेक्स्ट आता है हमारा फ्लोराइड। फ्लोराइड बढ़ा लें, अपने फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट यूज करना चाहिए हमें, जिससे कि हमारी caries प्रिवेंट रहे। Pit and fissure sealants use करना चाहिए, जैसे बहुत से लोगों के जो टीथ होते हैं उनके डीप पिट्स होते हैं, तो वहाँ खाना कंटिन्यू रुकने लगता है, प्रॉपर क्लीनिंग हो नहीं पाती, तो जिसकी वजह से caries हो जाती है। तो हमें क्या करना चाहिए, डेंटिस्ट के पास जाके वहां पर pit and fissure sealants use करा लेना चाहिए, जिससे कि क्या है, हमारी जो जो पिट्स हैं जो बहुत डीप है वो डीप नहीं रहेंगी और हमारे वहां पर फिलिंग होकर प्रॉपरली जो प्रोन एरियाज हैं उनको खत्म कर देगी और हमारे caries के चांसेस कम हो जाएंगे। इन सब तरीकों से हम caries को प्रिवेंट कर सकते हैं। Thank you for watching my video and don't forget to like, subscribe and share. Bye bye, take care.